नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि post office आरडी पर 2200 रुपए जमा करने से आप धनवान बन सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। यदि आप अपनी कमाई को किसी सरकारी बैंक की योजना में निवेश करने का विचार रखते हैं तो post office की आरडी योजना आपके लिए एक उत्तम विकल्प हो सकती है। भले ही इसमें प्रतिफल कुछ कम होता है, लेकिन आपका पैसा पूरी तरह से सुरक्षित रहेगा। वर्तमान समय में म्यूचुअल फंड, सिप, एसडब्ल्यूपी और अन्य ऐसे निवेश विकल्प उपलब्ध हैं जिनमें निवेश कर आप बड़ा रिटर्न पा सकते हैं, परंतु इनमें जोखिम भी काफी होता है। अगर आप जोखिम उठाने को तैयार हैं तो म्यूचुअल फंड या सिप की ओर मुड़ सकते हैं, लेकिन यदि आप बिना जोखिम के निवेश करना चाहते हैं तो आप post office में 2200 रुपये का आरडी खाता भी खोल सकते हैं, जिससे आप लखपति बन सकते हैं। हाँ, मैच्योरिटी पर आपको एक मोटी रकम प्राप्त होगी। इस प्रकार की आरडी योजना में निवेश करने का मुख्य लाभ यह है कि आपको बचत की आदत पड़ती है और साथ ही नियमित अंतराल पर एक निश्चित राशि जमा करके आप भविष्य में एक बड़ी राशि एकत्रित कर पाते हैं। post office की आरडी योजना विशेष रूप से उन लोगों के लिए फायदेमंद है जो कम जोखिम लेना चाहते हैं और जिनका मुख्य उद्देश्य अपने पैसे को सुरक्षित रखना है। आरडी योजना में आपका पैसा सरकारी गारंटी के साथ सुरक्षित रहता है, जो इसे निवेश का एक विश्वसनीय साधन बनाता है। इसके अलावा आपको मिलने वाला ब्याज भी प्रतिस्पर्धी होता है, जिससे यह निवेश का एक आकर्षक विकल्प बन जाता है। यदि आप भविष्य में अपनी वित्तीय स्थिति को मजबूत करना चाहते हैं और बिना किसी जोखिम के अपनी बचत को बढ़ाना चाहते हैं, तो post office की आरडी योजना आपके लिए एक उत्तम विकल्प हो सकती है। इस योजना के तहत आप न केवल अपने पैसे को सुरक्षित रख सकते हैं, बल्कि समय के साथ अच्छा खासा धन संचय भी कर सकते हैं। क्या है post office RD scheme? Post office द्वारा संचालित आरडी योजना में हर व्यक्ति, चाहे वह गरीब हो या अमीर, अपनी कमाई में से कुछ राशि को हर महीने थोड़ा-थोड़ा करके जमा कर सकता है। बिल्कुल post office की इस आरडी योजना में आपको हर महीने निवेश करना होता है, जिसमें आप प्रति महीने कम से कम एक सौ रुपये भी जमा कर सकते हैं। इसी कड़ी में आप एक हजार रुपये, दो हजार रुपये, पाँच हजार रुपये या फिर लाखों रुपए प्रति माह तक जमा कर सकते हैं, क्योंकि post office बैंक के अनुसार इस योजना में अधिक निवेश की कोई सीमा नहीं है। इसके अलावा आप post office में आरडी खाते भी अनगिनत बार खोल सकते हैं। उदाहरण के तौर पर एक आरडी खाता खोलकर आप एक हजार रुपये प्रति माह निवेश करना शुरू कर सकते हैं।
यदि आप अधिक राशि जमा करना चाहते हैं तो एक और आरडी खाता खोल सकते हैं और फिर अपनी सुविधानुसार हजार, दो हजार रुपये प्रति माह जमा कर सकते हैं। ध्यान दें, आपको पूरे साठ महीने यानी पाँच साल तक निवेश करना होता है, क्योंकि इस योजना की परिपक्वता अवधि पाँच साल की होती है। उसके बाद आप ब्याज सहित अपने पैसे निकाल सकते हैं। हालांकि अगर आप पाँच साल पूरे होने से पहले खाता बंद करना चाहते हैं तो यह विकल्प भी उपलब्ध है। आप बीच में खाता बंद कर सकते हैं, लेकिन इस स्थिति में ब्याज की राशि कुछ कम मिलेगी। बाकी नियमित ब्याज दर के अनुसार पैसे वापस कर दिए जाएंगे। दो हज़ार दो सौ रुपये के आरडी खाते पर आपको इतना लाभ मिलेगा। यदि आप प्रति माह दो हज़ार दो सौ रुपये post office के आवर्ती जमा आरडी खाते में जमा करते हैं तो पाँच वर्षों में आपका कुल जमा एक लाख बत्तीस हजार रुपये हो जाएगा। आपके जमा पर कुल ब्याज पच्चीस हजार चार रुपये होगा और मैच्योरिटी पर आपको कुल एक लाख सत्तावन हजार चार रुपये प्राप्त होंगे। हाँ, पाँच वर्षों के बाद आपको कुल एक लाख सत्तावन हजार रुपये मिलेंगे। चूंकि post office की आरडी योजना पर वार्षिक छह दशमलव सात परसेंट का ब्याज दर है और यदि आप छह दशमलव सात परसेंट ब्याज दर से अपने पैसों की गणना करते हैं तो आपको एक लाख सत्तावन हजार रुपये मिल जाएंगे। हालांकि हम आपको यह सलाह देंगे कि यदि आप पाँच वर्षों के लिए आरडी करना चाहते हैं तो इसे post office बैंक में ही खोलें, क्योंकि यहाँ सामान्य नागरिकों और वरिष्ठ नागरिकों दोनों को समान ब्याज दर प्राप्त होती है। इसके अलावा post office में गारंटीड रिटर्न मिलता है और पैसा डूबने का कोई डर नहीं होता, इसलिए post office में आरडी खुलवाना एक सुरक्षित विकल्प है। इन डॉक्यूमेंट के साथ आरडी खाता खोलें। यदि आप आरडी खाता खोलने की योजना बना रहे हैं तो आप अपने सबसे नज़दीकी डाकघर में जाकर इसे खुलवा सकते हैं। इस प्रक्रिया के लिए हम आपको कुछ आवश्यक दस्तावेजों की सूची प्रदान करने जा रहे हैं। आधार कार्ड, मतदाता पहचान पत्र, पासपोर्ट साइज फोटो, निवास प्रमाण पत्र, मोबाइल नंबर, पैन कार्ड, जन्म प्रमाण पत्र इत्यादि। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक शेयर जरूर करें और SK education चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि जब भी कोई इस तरह का नया वीडियो अपलोड किया जाए तो आपको तुरंत सूचना प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।